नमस्कार गायत्री सिनात कोतर कोलेज सांचोर की ओनलाइन क्लास में आपका स्वागत है प्री विद्यार्थियों आजम कक्षा बीए पार्ट दुद्य विशे तियास में अक्बर की उत्तर पस्चिमी सिमात निती व अन्य राजपुत निती आधी के बारे में हैं वो पढ़ेंगे तो देखिए अक्बर पुरे भारत को जीतना चाहते थी इसलिए उन्होंने सबी राजपुत निती, मैत्री व युद तीनों की निती से कार्यों किया और उसमें सपलता भी आध लगी थी मेवाड के सासक उस समय महराणा परताब थी और मारना परताब को पराजित करने वब बंदी बनाने के लिए आमिर के कच्वा का मान सिंग को बिजाता और आमिर के कच्वा मान सिंग अलदी गाड़े की युद में न तो परताब को बंदी बना सका और नहीं पूर्ण रोप से युद जीत सका और नहीं मेवाड प्रदिकार कर सकते इस से अक्बर को गहरा नक्का लगा था और इसके बाद कि उसने कही प्रियास मिये लेकिन मारना परताव जीते जी कभी अक्बर के हाथ है वो नहीं लगे अब इसी तरद अक्बर के आरंबिक राज्यकाल में काबूल का सासक उसका सोतेला भाई मिर्चा मुहमद हकीम था अर्थाद बारत के इस मुगल सामराज्य के पस्चिमों तक काबूल राज्य का जो सुबिदार है वो उसका सोतेला भाई मुहमद हकीम था उसकी मर्ट्यू के बाद 1525 इस्वी में अकपर ने काबूल को अपने सामराजिय में मिला लिया और कच्वाहा राजा मान सिंग को वहां का गावर्नर नियुक्त कर दिया अगले वर्स मुगलों ने कश्मीर पर भी अधिकार कर लिया और उसे काबूल प्रांट का एक भाग बना दिया गया अब केवल दक्षिनी सिंद को छोड़कर समस्त उत्री भारत पर अकपर का अधिकार हो चुका था शिंद को अधिकरत करने के बाद इवह कंधार पर आकरमन करना चाहता था तो देखी 1585 में अकपर ने काबूल को भी अपने सामराजिम मिला लिया और कच्वा मान सिंग को काबूल का गवर्नर बढ़ा दिया और 1586 में कश्मीर पर अधिकार कर लिया और उसे भी अपने अधिनेवों कर लिया था इसके बाद दक्षिन सिंद को चोड़कर समस्त उत्री भारत पर अकपर का अधिकार हो चुका था सिंद को अधिकरत करने के बाद ही वह कंदार पर आक्रमन कर सकता था अतोह उसने बेराम खां के पुत्र अब्दूर रहिम खान खाना को सिंद पर आक्रमन करने के लिए बेजा था और सिंद के सासक मिर्जा जानी बेग तुर्कमान ने उसका डट कर सामना किया था किन्तु परास्त हुआ और अकपर ने जानी बेग को साही सेना में नौकर रख लिया सिंद विजे के बाद अकपर ने कंधार विजे के लिए प्यान सुनू कर दिये और पंद्रा सो पंचाओं इसमी में कंधार को मुगल सामराजिय में है वो मिला लिए अकपर की ये विजे उसकी कुशल प्रसास ने निती को दर्शाती है क्योंकि उसने फारस की साहा से सम्मध बिना विगड़े कंधार पर विजे प्राप्ट की थी और इसी वर्ष ब्रूचिस्तान पर भी मुगलो गादिगार हो गया था और इसी भी चकपर ने पंद्रा सो बराणो इस भी में उडिसा को भी बंगाल प्रांद के अंतरगर समयली थे हैं वो कर दिया था तो इस तरह अकपर ने बड़ी ही सूजबूजवा कुशन निपी से काबूर, कंधान, कश्मीर, बलोचिस्तान और सिंद तक का सित्र भी अपने अधिकार में वो ले लिया था अब अकपर के दक्षीन भारत विज्यों में पढ़े हैं तो अकपर का द्याना है की निपी राकशित हुआ अर्था जो स्वतंत्र राज्य थे उनके पास अकबर ने अपनी अधिन्ता स्विकार करने के प्रस्ता बेजे और इस पर एक राज्य को छोड़ कर किसी भी राज्य ने संतो जनग उत्तर रेंगों नहीं दिया अतहब जिन राज्यों ने संतो जनग उत्तर नहीं दिया उन्हें युद में पराजित कर मुगल समराण अकबर की अधिन्ता स्विकार करने के लिए बाद्य किया और दख्षिन भारत की विजियों का हम आगे जो पड़ेंगे शाजा जहांगिर के वे औरम जेम के काल में तो उसमें हम इसकी बारे में विस्तार से हैं वो देखेंगे अलांकी दख्षिन भारत में औरम जेम के काल में चत्रपति शिवा जी एक बड़े शक्ति के रुपे उबर गई थी तो इस तरह अकबर ने दख्षिन भारत में भी अपने निती को क्रियानवित करते हुए और इस वो भाग को भी मुगल सामराजय के अंग में अंग के रुप में सामिल किया था अब देखिए अकबर की राजपुत ने लिए तो देखिए अकबर एक दूर दर्सी समराड था और उसमें सिग्रही समझ लिया था कि राजपुतों की सायता के बिना हिंदुस्तान में मुस्लिम सामराजय इस्थाई नहीं रह सकता तथा उनके सक्रिश योग के बिना कोई सामाजी गत्वा राजनेती गेगता संबब नहीं हो सकती अतह उसने प्रेव साहनुद भूती तथा उदार्था से राजपुतों के हरदे को जीत कर उनसे मेत्री सम्बंद इस्तापित किये जिसका विश्त्रत विवेचन आगे मुगलों की राजपुत निखी के अंतरगत किया जाएगा अक्बर की इसी निती के प्रेणाम सुरू सामराज्यमे सियुकत सास की वर का उदे हुआ था और जिन राजपुत सासकों ने अक्बर की अधिंता स्विकार करनी थी उन्हें दरबार में सम्मान दिया गया उंचे उंचे पदों पर निउन किया गया और उन्हें अपने धर्म का आचरन करने की स्वतंदर्ता दी गई और उन्हें अपने जीवन में दन संपती और मान मर्यादा की रक्षा का भी आश्वासने वो दिया था अर्था अक्बर राजपुतों की शक्ती से बली बाती परिचित हो गया था और इस काण से अक्बर ने राजपुतों ने जीनों ने भी अक्बर की ये दिनता स्विकार की थी उनको अपने दर्बार में उच्पत देकर मान मर्यादा देकर उनके अपने धर्म के नुसा स्वतंतर जीवन दियापन करने का कहकर विश्वास दिला कर उन्होंने अपने सामराजी को अक्षून बनाया था जो राजबुत अक्बर की ये दिनता स्विकार नहीं करते थी तो उनकी इस्तती को देखकर उनको राक्रमन किया और उने भी पराजित कर अपनी ये दिनता स्विकार करने पर मजबूर किया तो इस तरह अक्बर ने अपने कुशल परसासन पूर्ट नितीव योगे दाले आधार पर एक विशाल सामराज्य का निर्माने वो किया था अब हम देखते हैं अक्बर के पुत्र सलीम का विद्रोग तो देखिए अक्बर अपने बड़े पुत्र सलीम से सुरुवात से ही बहुत सने करता था और उसे प्यार से शेठू बाबा कहता था अर्थात अक्बर सलीम को क्या कहता था शेठू बाबा और अक्बर ने उसी अन्य राज्टमानों की तुन्ना में उच्पद भी बिया था और वह सलीम को अपना उत्रादिकरी बनाना चाहता था लेकिन युवा वस्ता में सलीम ने उद्रणता और अपने पिता के प्रती असिष्टा दर्साई सलीम अक्बर के साथ साथ अबुल फजल से भी नाराज था वह सियासन प्राप करने में उत्वाला हो रहा था और वह अत्यदिक मद्यपान भोग विलास कर रहा था जिससे अक्बर उससे नाराज हो रहा था और अक्बर ने जब उसे मेवाड की सेनिक अभ्यान पर भेजा तो उसने कोई रूची नहीं दिखाई पर अजमेर वापस लोट गया जब अक्बर दक्षिन में व्यस्त था तो सलीम ने अपने पिता अक्बर के विद्रो कर दिया और आग्रा की तरब चला गया उसकी दादी उसी समझाने रवाना हुई लेकिन वह इलाबा चला गया और अपने आप को स्वतंत्र सासक मानने लगा इसलिए अक्बर को दक्षिन से आग्रा आना पड़ा और सलीम अपने तीस जार गुड़सवारों की साथ अक्बर से मिलने आग्रा की तरब रवाना हुआ लेकिन अक्बर का कड़ा रूख देखकर वह वापिस इलाबाद लोट आया सलीम ने और्चा की राजा वीर सिंग बुंदेला से अबूल फजल की हैं वो अत्या करवा दी इस पर अक्बर करोज से पागलो उठा और सलीम सुल्तान बेगम और गुलबदन बेगम के प्रयासों से पिता पुत्र में मेल हुआ लेकिन लंबे समय तक ये मेल नहीं चल सका और अक्बर ने अपना ध्यान सलीम के पुत्र खुसरों पर कैन्दित किया और आमिर के राजा मान सिंग और अजीज कोका खुसरों को प्रोचसाइद करने लगी और प्रैणाम सरूप सलीम और उसके पुत्र खुसरों के बीच तनाव और खटोता पेदा हो गई इससे अक्बर को इतना आगात लगा कि वह बिमार पढ़ दया और इसी बिमारी के कारण 1605 में अक्बर की हैं वो मृत्यों तो इस तरह अक्बर ने अपनी सुजबूश सी सामराजी स्तावित गिया लेकिन उसके फुत्र सलीम के विद्रों ने उसे कमजोर कर दिया और आप सी करके जगडे के कारण अक्बर चिंता में पढ़ गया पर उसकी ये वो मृत्यों हो गई थी दन्यवाद